दोस्तों Giri Tutorials के इस प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने सिस्टमेटिक इस वीडियो को देख लिया तो पूरा का पूरा लेसन आपका लर्न हो जाएगा। आप लगातार इस लेसन की मांग कर रहे थे और आपके साइंस टू का ये एक टफ लेसन है, बट अगर आपने मेरा पूरा का पूरा वीडियो एंड तक देखा तो देखो अपने आप आपको सब चीजें लर्न हो जाएगी। अब यहाँ पे इसके पहले मैंने already lesson number first, lesson number second and lesson number six के ऑलरेडी इजी ट्रिक के वीडियोस बनाए हैं। इस वीडियो में एक्सप्लेनेशन का पार्ट बहुत ही कम होगा। इस वीडियो में बस पूरा का पूरा पार्ट किसके ऊपर होगा कि आपको आंसर्स कैसे लर्न करना है, आंसर्स में कौन से सिंपल पॉइंट्स को लिखें, कौन से ट्रिक्स से पूरे के पूरे आंसर्स को कवर करें। जैसे मैंने यहाँ पे बहुत सारे ट्रिक्स लिखे हैं, बहुत मेहनत से वीडियो बनाए हूँ। फिर रोएगा बाबूराव वामन सेठ। Then अगर आप आगे आते हो, अगर आप आगे आते हो जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट, ये हो सकता है कि आपके प्रीलिम्स में क्वेश्चन आया हो और आपको याद ना हो, इसमें भी मैंने देखो फीफा वर्ल्ड कप मुझे मिला, ऐसा ट्रिक बनाया है। Then अगर आप आगे और आओगे तो मैंने मेंस्ट्रुएशन साइकिल के ऊपर ट्रिक बनाया, डबल फर्टिलाइजेशन के ऊपर ट्रिक बनाया, तो पूरा का पूरा बहुत ही मजेदार मैंने वीडियो बनाया है। और ये वीडियो देखने के बाद आपको बाकी लर्न करने की जरूरत ही नहीं है, अपने आप दिमाग में सब चीजें बैठ जाएगी। और यहाँ पे बस आपको क्या करना है, सपोर्ट दिखाना है। और सच में अगर आपको लग रहा होगा कि सर बहुत मेहनत से वीडियो बना रहे हैं, तो नीचे एक मेरे लिए हर एक बच्चे को एक प्यारा कमेंट आना चाहिए जिससे मुझे बहुत अच्छा लगे और जल्दी ही मैं आपके लिए नेक्स्ट आपके जो डिमांड को जल्दी ही मैं कंप्लीट कर दूं। तो आपको यहाँ पे मैं टारगेट जो दे रहा हूँ लाइक का वन थाउजेंड का दे रहा हूँ। जल्दी जल्दी अपने दोस्तों तक इसे शेयर करो जिसे याद नहीं है। और इस वीडियो में मैंने एमसीक्यू सब कुछ कवर करा है। चलो वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। मेरा हमेशा से आदत है कि मैं हमेशा डिफिकल्ट चीज़ों से चीज़ों को कंप्लीट करता हूँ, मैं कभी भी ईजी चीज़ों से नहीं जाता हूँ। तो यहाँ पे देखो मैं सबसे पहले डिफिकल्ट पार्ट ही ले रहा हूँ, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट। अब ये क्वेश्चन अगर आता है आपके एग्जाम में तो आपको क्या करना है, इसके पहले बहुत बार आया होगा, आपने सिस्टमेटिक अच्छे से अटेम्प्ट नहीं किया होगा। अभी दो से तीन मिनट में ये पूरा आंसर मैं आपको याद करा दे रहा हूँ। देखो आपको क्या करना है, सबसे पहला एक पॉइंट याद रखना है कि फ्लावर, I think आपको याद होगा, फ्लावर एक वर्ड तो आपको याद ही होगा। Flower is the structural unit, flower is the structural unit of sexual reproduction in plant. पहला पॉइंट तो याद हो गया फ्लावर से रिलेटेड। Then उसके बाद आप क्या बोल दो, इट कंसिस्ट फोर वॉल। इसके अंदर कितने वॉल्स होते हैं, फोर। एक होता है कैलिक्स, याद कर लो, दूसरा होता है कोरोला, एक होता है एंड्रोसियम एंड गाइनोसियम। क्या होता है, calyx, corolla, androecium and gynoecium. दोस्तों कैलिक्स एंड कोरोला को हम एसेसरी वॉल बोलते हैं और एंड्रोसियम एंड गाइनोसियम को हम एसेंशियल वॉल बोलते हैं। इसे हम एसेसरी वॉल इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये क्या करता है, इनर वॉल को क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। और इसे हम एंड्रोसियम एंड गाइनोसियम को एसेंशियल वॉल इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये रिप्रोडक्शन प्रोसेस में हेल्प करता है। तो देखो बहुत ईजी यहाँ पे आपको पॉइंट बनाना है। आप क्या लिखोगे, सेकंड पॉइंट, पहला पॉइंट आपने फ्लावर से लिख दिया, सेकंड पॉइंट लिखोगे इट कंसिस्ट फोर वॉल, चारों वॉल के नाम लिख दो, calyx, corolla, androecium and gynoecium. Calyx and corolla are called accessory wall, एक लाइन लिख दिया।
और दूसरा क्या लिखोगे, androecium and gynoecium are called essential wall, essential wall because it help in the process of reproduction. बस, और इसके आगे क्या लिखोगे, because it is responsible to protect inner wall. बस हो गया। देन इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आप इसके ऊपर बना सकते हो, और एक और पॉइंट आप यहाँ पे बना सकते हो, जो एंड्रोशियम है, androecium is the male part and gynoecium is the female part. Androecium के अंदर दो चीजें आती है, एंथर एंड फिलामेंट। याद रखना, एंड्रोशियम के अंदर दो चीजें आती है, एंथर एंड फिलामेंट। हो सकता है वन वन सेंटेंस के क्वेश्चन आया तो उसमें आ सकता है कि एंड्रोशियम के पार्ट्स कौन से हैं, एंथर एंड फिलामेंट। गाइनोशियम के अंदर बहुत ईजी है, स्टिग्मा है, स्टाइल है एंड ओवरी है। तो वहाँ पे भी आप दो लाइन कवर कर सकते हो, बट इतना यहाँ पे आपको याद हो गया। अब देखो, आप अपने एग्जाम में अगर कभी भूल गए कि यार एंड्रोशियम एंड गाइनोशियम को असेंशियल बोलते हैं कि असेसरी बोलते हैं, तुरंत मेरा एक कॉन्सेप्ट इजी ट्रिक का याद रखो, एज, ए से असेंशियल, जी से, ए से एंड्रोशियम, जी से गाइनोशियम और ई से असेंशियल। तुरंत आपको याद हो जाएगा, एज याद रखो। और यहाँ पे सीसीए, आपके स्कूल में सीसीए होता होगा, सीसीए के प्रोग्राम होते होंगे जहाँ पे आप बहुत सारे एक्टिविटीज परफॉर्म करते होंगे, तो सीसीए से आपको याद होगा कैलिक्स, कोरोला और ए मतलब असेसरी। तो आई थिंक मैंने आपको यहाँ पे एक इजी ट्रिक दे दिया। देन दोस्तों इसके बाद यहाँ पे भी मैंने आपको बहुत अच्छा ट्रिक्स दिया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू में आ सकता है, मैच द कॉलम में आ सकता है, ट्रू फॉल्स में आ सकता है, ब्रीफ आंसर में तो आपको लिखने के लिए बहुत ईजी है। द मेंबर ऑफ कैलिक्स, एक लाइन बना देना, the member of calyx is called sepal. Calyx के मेंबर को हम क्या बोलेंगे, सेपल बोलेंगे। कोरोला के मेंबर को हम क्या बोलेंगे, पेटल। तो the member of corolla is called petal, the member of androecium is called stamen and member of gynoecium is called carpel. तो यहाँ पे आपको ये पूरा का पूरा पार्ट कैसे याद होगा, तो यहाँ पे पहला याद रखो कली से पल याद हो जाएगा। कली मतलब कैलिक्स, पल मतलब यहाँ पे सेपल, सेपल का ये पल याद रखना, ये देखो ये सेपल का ये पल याद रखना, कली पल, तो याद रहेगा कली कैलिक्स सेपल। तो आप मैच द कॉलम में भी कभी रॉन्ग नहीं करोगे। और बाद में दूसरा कोरोला है, कोरोला का कॉप याद रखने का, क्या याद रखने का, कॉप, को मतलब कोरोला और पे मतलब पेटल्स। देन इसके बाद आप एंड्रोसियम का ए मैन याद रखो, क्या याद रखो, ए मैन। एंड बाद में गाइनोसियम का आप क्या याद रखोगे, नो कार। अब देखो मैं पूरे ट्रिक से चीजों को याद करता हूं। कली से पल, कैलिक्स, कली मतलब कैलिक्स, पल मतलब क्या याद रखोगे, सेपल। देन इसके बाद कॉप, सीओ मतलब कोरोला और पीई मतलब पेटल्स, ए मतलब एंड्रोसियम और मैन मतलब याद रखो स्टेमेन, स्टेमेन में लास्ट में मैन आता है। और नो मतलब नो कार, नो मतलब यहाँ पे देखो गाइनोसियम में आपको यहाँ पे नो दिख रहा होगा, दिखाई दे रहा है कि नहीं, और यहाँ पे कार, तो तुरंत आपको याद हो जाएगा कि हाँ ये। अब देखो पूरा का पूरा आप ब्रीफ आंसर्स बना सकते हो। देखो ब्रीफ आंसर्स मैं पूरा का पूरा आपको बोल रहा हूं, मुझे भी याद होगा इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं। पहला क्या बोलोगे, flower is the structural unit of sexual reproduction in plant, हो गया पहला point. It consist four wall, हो गया calyx, corolla, androecium and gynoecium.
देन इसके बाद androecium, calyx and corolla are called, क्या बोलेंगे उसे हम, accessory wall, and androecium and gynoecium are called essential wall. और यहाँ पे बस उसके आगे लिख दो because it is responsible to protect inner wall, और इसका क्या लिखोगे, it help in the process of reproduction. Then इसके बाद आप क्या लिखोगे, the member of calyx is called sepal, the member of corolla is called petal, the member of androecium is called stamen, the member of gynoecium is called carpel. देखो मेरे को पूरा आंसर याद है, तो आप ऐसे लिख सकते हो। इसके बाद भी अगर आप चाहते हो कि एक दो पॉइंट और लिखो तो ये भी लिख सकते हो, the male part is androecium and female part is gynoecium. The gynoecium consist stigma, style, ovary, androecium consist anther and anther and filament. पूरा का पूरा आंसर से याद हो गया। और अगर ये कभी आप भूलते हो तो एज ट्रिक मैंने क्या क्या दिया, एज दिया है, सीसीए दिया है और ये ट्रिक दिया। और ओवरऑल पूरा आंसर्स को याद करने के लिए ये ट्रिक है, फीफा वर्ल्ड कप मुझे मिला। एफ मतलब फ्लावर, एफ मतलब फीफा, एफ मतलब flower, world cup, world cup मतलब डब्ल्यू, डब्ल्यू मतलब वॉल्स। यहाँ पे दिखाई दे फोर, फोर वॉल्स दिखाई दे रहा है, याद हो गया। एंड मुझे, मुझे मिला, मुझे साइलेंट है, और मिला मतलब याद रख सकते हो मेंबर्स को आपको लिखना है, ये पूरे के पूरे मेंबर्स से रिलेटेड पॉइंट लिखना है। तो याद रखो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट कभी भी आया, फीफा वर्ल्ड कप मुझे मिला, बस याद रखना फीफा, फीफा मतलब सर ने क्या बोला था, एफ से रिलेटेड सर ने क्या बोला था, एफ से रिलेटेड सर ने फ्लावर, एक लाइन फ्लावर का लिखना है। दूसरा वर्ल्ड कप से रिलेटेड डब्ल्यू है, डब्ल्यू से रिलेटेड वॉल्स है, फोर वॉल के रिलेटेड वो सब पॉइंट्स लिखने हैं। एंड मिला मतलब एम, एम मतलब क्या लिखने वाले दोस्तों, एम मतलब मेंबर्स लिखना है, तो चार पॉइंट तो ऐसे ही हो गया। तो आराम से छह से सात पॉइंट, आठ नौ पॉइंट आप लिखोगे। और मैक्सिमम क्वेश्चन आपको ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आपको फाइव मार्क्स वाले क्वेश्चन आते हैं, उसमें आप डायग्राम ये सब बना दोगे, ओवरऑल पूरा का पूरा मार्क्स। कैसा लगा अभी तुरंत एक कमेंट कर दो, देन आगे और लेकर आ रहा हूँ। देखो डबल फर्टिलाइजेशन बहुत डरावना और बहुत ही तकलीफदायक ये डबल फर्टिलाइजेशन लोगों को लगता है, पर मैं पूरा का पूरा आपको याद करा दे रहा हूं। देखो सबसे पहले आपको एक डेफिनेशन याद रखना है पॉलिनेशन का। The transfer of N, the transfer of pollen grain from anther to stigma. हमने अभी थोड़ी देर पहले ही पढ़ा कि एंथर पे देखें, एंथर कुछ पढ़ा कि नहीं पढ़ा, तो जो पोलन ग्रेन है अगर वो एंथर से स्टिग्मा के पास जा रहा है तो उसे ही हम पॉलिनेशन बोलते हैं। देखो ना, ये देखो, इसलिए मैंने आपको फर्स्ट ये पार्ट बताया। अगर पोलन ग्रेन इस एंथर से स्टिग्मा के पास जाएगा तो ही हम इसे क्या बोलेंगे, हम इसे क्या बोलेंगे, पॉलिनेशन। तो पहला डेफिनेशन ऑफ पॉलिनेशन का लिख देना, the transfer of, transfer of, transfer of pollen grains from anther to stigma is called pollination.
सेकेंड पॉइंट लिखना दोस्तों, स्टिग्मा बिकम स्टिकी। स्टिग्मा, ये जो स्टिग्मा रहेगा ये कैसा रहता है, स्टिकी रहता है, चिपचिपा रहता है। और इसके बाद क्या लिखने का, जो पोलन है, हाँ, पोलन, पोलन ग्रेन जो है वो फॉल होगा। किसके ऊपर फॉल होगा दोस्तों, इसके ऊपर। देखो पोलन ग्रेन इसके ऊपर क्या हुआ, आके बैठ गया, फॉल हो गया इसके ऊपर। और when pollen grain falls on stigma then pollen germinate होता है। क्या होता है, पोलन क्या होता है, जर्मिनेट होता है। देखो तीन तीन पॉइंट्स याद करा दिया, पहला पॉलिनेशन, दूसरा स्टिग्मा स्टिकी होता है, बाद में तीसरा पॉइंट आप क्या याद रखोगे, पोलन क्या होता है, जर्मिनेट होगा। When it falls, when it falls on stigma. देखो मैं पूरा का पूरा इंग्लिश में ही पॉइंट बता रहा हूँ। When it falls on stigma, then इसके बाद when pollen germinate it forms one long pollen tube. ये तुरंत क्या करेगा, एक पोलन ट्यूब क्या करेगा, फॉर्म करेगा, as well as two male gametes. साथ में ये कितने मेल गैमेट्स बनाएगा, दो मेल गैमेट्स बनाएगा। सर इतना इजी आप करते जा रहे हो, बस आप ध्यान दो, सब चीजें इजी हो जाएगी। देखो यहाँ पे long pollen tube and two male gametes, आपको शॉर्ट में भी मैंने बना दिया। Then इसके बाद यहाँ पे एम जी एम्ब्रियो सेक लिखा है, बाद में वो जो दो मेल गैमेट्स बने हैं ना, तो इसी को मैंने लिखा है कि मेल गैमेट्स, यहाँ पे एक वर्ड्स आप लिख देना, रीचेस टू, रीचेस मतलब वहाँ तक पहुँच रहा है एम्ब्रियो सेक। कहाँ पे पहुँच जाएगा वो, तुरंत एम्ब्रियो सेक के पास पहुँच जाएगा। और एम्ब्रियो सेक के पास पहुँचने के बाद देखो यहाँ पे पहुंचेगा, और ये यहीं पे जूम करके दिखाया है। एम्ब्रियो सेक के पास पहुँचने के बाद वन मेल गैमेट जो है, दो मेल गैमेट थे, उसमें से वन मेल गैमेट जो है वो किसके साथ मिलेगा दोस्तों, एक्स सेल के साथ मिलेगा और जाइगोट फ्रेम करेगा। और दूसरा जो है वो सेकेंड मेल गैमेट जो है पोलार न्यूक्लिया के साथ मिलेगा और एंडोस्पर्म बनाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप डायग्राम में भी देखोगे तो आपको समझ में आ रहा है कि वन मेल गैमेट जो है, देखो यहाँ पे दिखाई दे रहा है पोलार न्यूक्लिया के साथ मिल रहा है और ये क्या बनाएगा, एंडोस्पर्म। और वन मेल गैमेट देखो एग सेल के साथ मिल रहा है और दोस्तों ये क्या बनाएगा, जाइगोट बनाएगा। अब यहाँ पे टू मेल न्यूक्लिया है, therefore this process is called double fertilization. पूरा का पूरा आंसर याद हो गया है। सबसे पहले हम पॉलिनेशन से रिलेटेड पॉइंट लिखेंगे। देखो मैं आपको आंसर्स कुछ बता रहा हूँ। The transfer of anther, the transfer of pollen grain from anther to stigma is called pollination. The second point, stigma become sticky लिख दो। एंड बाद में थर्ड पॉइंट क्या लिखोगे, pollen falls on surface of stigma, then pollen germinate and it forms long pollen tube as well as two male gamete. Two male gamete form हुआ। Then इसके बाद क्या आएगा, male gamete reaches to embryo sac and one, one male gamete unite with, देखो यूनाइट वर्ड याद रखना, प्लस मतलब unite with egg cell, then zygote is formed and other male gamete unite with polar nuclei, then endosperm is formed and two Male gamete, uh, two male nuclei uh, participate in this process, therefore this process is called double fertilization. पूरा का पूरा आपका दोस्तों आंसर्स लर्न हो गया। अब देखो यहाँ पे अगर आप ट्रिक भूल जा रहे हो, देखो साथ में ट्रिक, आप पीछे की ट्रिक भी याद करते जाओ। हमने इसके पहले सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट के लिए एक इजी सा ट्रिक याद रखा था। क्या ट्रिक याद रखता था याद है आपको? फीफा वर्ल्ड कप मुझे मिला। देन यहाँ पे बहुत सिंपल सा है, तीन बच्चों के नाम याद रखो, एक पारस है, दूसरा जो है आपको सना याद रखना है और तीसरा गौरी नाम याद रखना है। Paras, Sana, Gauri, zebra and elephant देखने गए। कहाँ गए? Paras, Sana, Gauri, zebra and elephant देखने गए। क्या बोलोगे? पारस, दूसरा क्या? सना, और तीसरी कौन है? गौरी। कहां पे गए? एलिफेंट देखने गए। एलिफेंट के साथ जेब्रा भी भाई देखे। अब देखो इससे अगर ये आपको ट्रिक याद है तो अपने आप ये ब्रीफ आंसर आपको याद हो जाएगा। ब्रीफ आंसर में पहला क्या है? पारस। पारस मतलब पी, पी से related pollination, the transfer of pollen grain from anther to stigma. एक, एक भारी वाला क्लिक बना के एक इंस्टाग्राम पे आना चाहिए, एक रील्स बनाना चाहिए, किसी ना किसी को एक रील्स तो बनाना चाहिए। अगर कोई इंस्टाग्राम पे है तो इसके ऊपर एक भारी वाला रील्स आ सकता है और एक भारी वाला गाना लगा देना जरूर। मैं आपका पहली बार, क्योंकि मोस्टली मैं इंस्टाग्राम पे चीज़ों को अपनी स्टोरी पे नहीं ये करता, मेंशन नहीं करता, पर करूंगा आज तो पक्का करूंगा और आज ही होना चाहिए। और इसके बाद बहुत भारी भारी ट्रिक लेकर आने वाला हूँ। पारस मतलब pollination, the transfer of pollen grain from anther to stigma is called pollination. Sana मतलब स्टिग्मा, स्टिग्मा बिकम स्टिकी हो गया। गौरी यहां पे दिखाई दे रहा है, गौरी मतलब जर्मिनेट, जी मतलब जर्मिनेट। कौन जर्मिनेट हो रहा है? पोलन। देन इसके बाद मेल गैमेट फॉर्म हो रहे हैं और वन मेल गैमेट जो है वो एग सेल के साथ यूनाइट होगा। Then zygote is form and other male gamete unite with polar nuclei and endosperm is form and therefore this process called double fertilization. और आंसर्स भी अपना याद हो गया। चलो आगे। देन इसके बाद देखो यहाँ पे मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम दिखाई दे रहा होगा आपको। और देखो इसमें आपको क्या करना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, अगर आपको ये प्रोसेस बहुत ही डीपली पढ़ना होगा कि कैसे स्पर्म यहाँ पे फॉर्म होता है और कैसे कैसे पूरा प्रोसेस में जाता है, बाद में वो स्पर्म कैसे सीमेन में कन्वर्ट हो जाता है, उसके अंदर कौन से ऐसे ग्लैंड्स हैं जो अपना वहां पे सिक्रेशन रिलीज करते हैं। तो भाई मैंने पूरा का पूरा ब्रीफ प्रोसेस पढ़ा है, आप उसे देख लो। पर मैं आपके बोर्ड एग्जाम्स के अकॉर्डिंग अभी चीजें बता रहा हूँ, तो बस मैं यहाँ पे आपको बोलूंगा कि इसके फंक्शंस पढ़ लो और इसके पार्ट्स के नाम याद रख लो। और फंक्शन में बोर्ड एग्जाम मैं हमेशा देता हूँ कि फंक्शन में board exam write any two parts, function of any two parts. तो एटलीस्ट आपको कुछ पार्ट्स के नाम याद होने चाहिए। टेस्टिस का मुझे मेरे हिसाब से सबको फंक्शन याद होगा, प्रोड्यूस स्पर्म याद हो गया, सबको याद होगा और पता भी होगा। देन इसके बाद एपिडिडिमिस, प्लीज इसका स्पेलिंग एक बार प्रैक्टिस कर लेना। ये स्पर्म को क्या करता है, स्टोर करके रखता है। एंड पेनिस के बारे में भी लगभग सबको पता होगा। ये क्या करेगा, place the sperm inside the body of female. ये तीन पॉइंट्स आपको क्या करना है, याद रख लेना है, पर बोर्ड एग्जाम में कोई भी दो आ सकता है। और बाकी के पार्ट्स के नाम आपको क्या करना है, एटलीस्ट याद रख लेना है। देन यहाँ पे यहाँ पे देखो ये दो पॉइंट्स को एक बार आप रीड कर लो, फिलिंग द ब्लैंक्स के लिए हो सकता है आ जाए, इतना इंपॉर्टेंट नहीं इसलिए ज्यादा नहीं बोल रहा हूँ। देखो ये अभी फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में भी आपको क्या करना है, ये पूरे क्या एक डायग्राम प्रैक्टिस कर लेना है और उसके नाम याद रख लेने। यहाँ पे बहुत सारे नेमिंग मिसिंग है, जैसे यहाँ पे सर्विक्स मिसिंग है, यहाँ पे देखो यूटेरस दिखाई दे रहा है, यहाँ वजाइना दिखाई दे रहा है, ओवरी दिखाई दे रहा है, देन यहाँ पे ओविडक्ट है। तो आप एटलीस्ट यहाँ पे कुछ चीजों को क्या करना है, आपको सिस्टमेटिक याद कर लेना है। जैसे ओवरी क्या करता है, एग रिलीज करता है, याद हो गया एक। जैसे टेस्टिस क्या करता है, स्पर्म रिलीज करता है। वजाइना क्या करता है, allow the entry of sperm. Vagina क्या करेगा, स्पर्म यहीं पे फीमेल के बॉडी में यहीं से जाएगा। देन इसके बाद यूटेरस क्या करेगा, यहीं पे साइट ऑफ इम्प्लांटेशन, मतलब यहीं पे बेबी का ग्रोथ होगा। यहाँ पे यूटेरस का जो दिखाई दे रहा है यहीं पे इम्प्लांटेशन, इसलिए क्या लिखा है साइट, मतलब वो जगह है इम्प्लांटेशन के लिए। एंड ओविडक्ट क्या है, यहाँ पे फर्टिलाइजेशन होता है, मतलब यहाँ से जब स्पर्म जाएगा, इसे हम फैलोपियन ट्यूब भी बोलते हैं। तो अगर ओविडक्ट, मेरे हिसाब से ये ओविडक्ट और ओवरी, ये दो आपके लिए बहुत ईजी है और वजाइना भी ईजी है। ये चारों बहुत ईजी मैंने आपको करके दे दिया है, प्लीज इसको एक मिनट में आप लर्न कर लेना। चलो आगे आते हैं। अब यहाँ पे कुछ चीजें हैं, यहाँ पे चीजें आपको दिख रहा होगा, ये इसके ऊपर आपको आ सकता है कि सेक्स डिटर्मिनेशन, सेक्स डिटर्मिनेशन थोड़ा सा मैं इसको शायद आपको दिख नहीं रहा होगा, एक सेकंड। अभी देखो आपको अभी दिखाई दे रहा होगा, दिखाई दे रहा है? तो ये पूरा का पूरा आपको डायग्राम दिख रहा होगा। इस डायग्राम के ऊपर आपको क्या चीजें याद रखना है, देखो यहाँ पे स्पर्म जो है, ये देखो मेल है, मेल स्पर्म रिलीज करेगा, फीमेल जो है वो साइड मतलब एग रिलीज करेगी। इसके पास जो क्रोमोसोम का नंबर होता है आपको पता है 46 क्रोमोसोम दोनों के पास है, 46 इसके पास है, इसके पास भी 46 है, पर इसके पास क्या रहेगा 44 प्लस एक्स वाई रहेगा, इसके पास क्या रहेगा 44 प्लस एक्स एक्स रहेगा। तो यहाँ पे क्या होगा कि इसका एक क्रोमोसोम और यहाँ पे 44 जो रहेगा उसको हम ऑटोसोम बोलते हैं, और एक्स जो हमारा रिमेनिंग जो मेरा एक्स वाई रहेगा और फीमेल का क्या रहता है एक्स एक्स रहता है, और प्लस 44 आप ऐसे भी लिख सकते हो प्लस 44, टोटल 46 क्रोमोसोम हमारे बॉडी में रहता है। ये किसका है, ये मेल का है, ये किसका है, फीमेल का है। तो ये दोनों जो रहेगा ये सेक्स क्रोमोसोम है। तो यहाँ पे से एक क्रोमोसोम यहाँ के एक क्रोमोसोम के साथ मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे इसका एक्स है, इसके एक्स के साथ मिल गया तो किसका बर्थ होगा, एक्स एक्स जो रहेगा डॉटर का बर्थ होगा। तो यहाँ पे देखो आपको दिख रहा होगा, देखो गर्ल्स दिखाई दे रहा होगा। और वही अगर समझो इसका वाई क्रोमोसोम इसके एक्स क्रोमोसोम से मिल गया तो यहाँ पे किसका बर्थ होगा दोस्तों, यहाँ पे किसका होगा, बॉय का बर्थ होगा या तो सन का बर्थ होगा। तो ये नॉर्मल सा कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पे एक गिव रीजन आता है कि अगर समझो बच्चे का बर्थ हो रहा है तो वो बॉय है कि गर्ल्स है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज किसके ऊपर है, ये किसके ऊपर डिपेंड करता है। एक सेकेंड में इसको सही कर दूं, ओके हाँ, तो यहाँ पे ये डिपेंड किसके ऊपर करता है, बस आप ये याद रखना। देखो मेल के अंदर क्या होगा एक्स वाई और फीमेल के अंदर क्या होगा एक्स एक्स, सेक्स क्रोमोसोम। तो अगर यहां से फीमेल का एक्स क्रोमोसोम आने वाला है और यहां से मेल का जो है अगर समझो वाई क्रोमोसोम आ गया तो यहाँ पे किसका बर्थ हुआ, बॉय का हुआ। तो बॉय का बर्थ होना पहले अपने सोसाइटी में बहुत प्रॉब्लम था कि घर पे कैसा होना चाहिए था, लड़के का ही बर्थ होना चाहिए। अब ऐसा नहीं है, अब सब चाहते हैं कि लड़कियों का बर्थ होना चाहिए। तो ये जो हमारे सोसाइटी का जो प्रॉब्लम है उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आता है। तो बॉय हो या गर्ल्स हो, इसकी सबसे ज्यादा बॉय होने का जो ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, ज्यादा मतलब किसके ऊपर डिपेंड करता है, वो सबसे ज्यादा किसके ऊपर डिपेंड करता है, फादर के ऊपर डिपेंड करता है। बिकॉज फादर के पास एक्स वाई क्रोमोसोम है, तो जब उसका वाई क्रोमोसोम जाके मिलेगा तो ही जो है वहां पे बॉय का क्या होगा, बर्थ होगा। तो याद रखना कि जो बॉय हो या गर्ल्स हो, मोस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी किसका है, बॉय का। हम क्वेश्चन बोल रहे हैं कि बॉय के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटीज किसकी है, जो है किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, यहाँ पे फादर की है। तो इससे रिलेटेड एक गिव रीजन है, प्लीज इस वाले गिव रीजन को सिस्टमेटिक एक बार पढ़ लेना, ये आ सकता है आपके एग्जाम में। जहां पे जो चीजें मेन है उसको मैं बताते जा रहा हूँ। अब देखो यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये पूरा का पूरा क्वेश्चन है, किससे रिलेटेड ये क्वेश्चन है, ये मेंस्ट्रुअल साइकिल से रिलेटेड क्वेश्चन है। अब यहाँ पे मुझे पता है कि ये वाला पार्ट आपका थोड़ा सा पूरा का पूरा लाइट बहुत ज्यादा आ रहा होगा, हम्म, अब दिख रहा होगा आपको। अब देखो थोड़ा बहुत नहीं दिख रहा होगा तो भी एडजस्ट करना। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे, ये सबसे आज तक मैं किसी भी बच्चे से मिलता हूँ तो सबसे ज्यादा उसको टेंशन ना इस पार्ट का ही आता है कि सर ये आंसर कैसे याद होगा, मेरे को ना मेंस्ट्रुअल साइकिल याद नहीं होता सर। देखो मैं बहुत इजी बनाया हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, डिफाइन याद रखना है। क्या याद रखना है, डिफाइन। डिफाइन भी मैं आपको याद करा दे रहा हूँ। देखो यहाँ पे एफ आर एस दिखाई दे रहा है, एफ आर एस मतलब फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। यहाँ पे चेंजेस दिखाई दे रहा है, बस उसके बीच में एक वर्ड याद कर लो, female reproductive system undergoes some changes at puberty. याद रखना है, at puberty those changes repeated Those changes repeated at the interval of every 28 to 30 days and therefore this process is called menstrual cycle. तो आपको ये पूरा का पूरा बस इतने वर्ड से याद रखोगे यार तो डेफिनेशन बन जाएगा। यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा फर्स्ट लाइन में ही डेफिनेशन है। देखो, female reproductive system undergoes some changes at puberty and those changes repeated at the interval of every 28 to 30 days. तो यहाँ पे याद रखना कि वो चेंजेस हमेशा क्या होता है, रिपीट होते रहता है और उसी चेंजेस को हम क्या बोलते हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल। एक दो बार पढ़ोगे याद हो जाएगा। देन इसके बाद फेजेस याद रखो, इट कंसिस्ट फोर फेजेस। पहला क्या आएगा एम, दूसरा क्या आएगा आर, तीसरा क्या आएगा ओ और चौथा क्या आएगा जी। ओ जी, ओ जी याद हो गया होगा। और एम आर है, क्या है M R, M R O G. M मतलब बस उसके आगे क्या रखना है, पीरियड ऑफ मेंस्ट्रुएशन। देखो यहाँ पे देख लो, चेक कर लो, पीरियड ऑफ मेंस्ट्रुएशन लिखा है। अगर आप यहाँ सिस्टमेटिक नहीं दिख रहा होगा तो अपने बुक में देख लेना। देन सेकंड अगर आप देखोगे तो सेकंड आपको दिख रहा होगा period of regeneration, regeneration of endometrium. जैसे अब देखो यहाँ पे ब्लीडिंग वाला पीरियड है, इसे हम पीरियड ऑफ ब्लीडिंग भी बोल सकते हैं। देन यहाँ पे अगर आप देखोगे, मैंने ये पूरा का पूरा प्रोसेस सिस्टमेटिक पढ़ा है। यहाँ पे एंडोमेट्रियम का जो लेयर है फिर से डेवलप होता है, तो इसलिए यहाँ पे क्या है लिखा है period of regeneration, regeneration of endometrium. अब एंडोमेट्रियम होने के बाद फोर्टीन्थ डे पे क्या होता है, ओवुलेशन होता है, एग क्या होता है, रिलीज होता है। तो देखो फोर्टीन्थ डे पे ओवुलेशन पीरियड लिखा है। एंड लास्ट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या आएगा, secretion of gland in endometrium, period of secretion word याद रखना, ग्लैंड ऑफ एंडोमेट्रियम याद रखना, secretion of gland in endometrium. अब देखो एम से menstruation, period of menstruation, R से रीजनरेशन ऑफ एंडोमेट्रियम, ओ से ओवुलेशन एंड जी से gland, secretion of gland in endometrium. ये चार फेजेस आप याद रखोगे। अब देखो दो लाइन तो अपना ऐसे ही बन गया, पहला लाइन हो गया कि डेफिनेशन, सेकंड लाइन हो गया इट कंसिस्ट फोर पेजेस, बस चारों फेज लिख दो, इतना बड़ा तो आंसर हो गया। देन तीसरा आप क्या लिखो पता है, इट कंसिस्ट फोर हार्मोन्स। इसके अंदर चार हार्मोन्स अपने रोल प्ले करते हैं। पहला होता है एफएसएच, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। अगर आपसे नहीं याद हो रहा होगा तो आप एफएसएच लिख दो। देन दूसरा है एलएच, एलएच मतलब ल्यूटिलाइजिंग हार्मोन, अगर ये भी नहीं याद होगा तो आप एलएच लिख दो तो भी मार्क्स मिलेगा। और ई मतलब एस्ट्रोजन है एंड पी मतलब प्रोजेस्ट्रॉन। तो देखो यहाँ पे एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन तो यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये आपको हार्मोन्स लिखना है। तो पहला डिफाइन, दूसरा आपको क्या लिखना है फेजेस, तीसरा आपको क्या लिखना है हार्मोन। तीन, इतना बड़ा आंसर ऐसे ही हो जाएगा। देन इसके बाद ओवुलेशन के रिलेटेड एक पॉइंट लिख दो कि ovulation done on fourteenth day, fourteenth day लिख दो, and under the effect of luteinizing hormone. Luteinizing hormone की वजह से ओवुलेशन होता है। ये मैंने इसलिए एलएच यहाँ पे लिख दिया है क्योंकि ये कभी-कभी वन वन सेंटेंस में भी आ सकता है कि ओवुलेशन कौन से दिन होता है, कौन से हार्मोन के इफेक्ट के कारण होता है। देन इसके बाद कॉर्पस ल्यूटियम्स जो है वो कौन सा हार्मोन सीक्रेट करता है, ये भी मैंने लिख के दे दिया। इससे रिलेटेड एक पॉइंट लिख सकते हैं कि corpus luteum secrete the hormone progesterone. And then इसके बाद if oocyte is not fertilized within a 24 hours, जब एग जो है, मैंने पूरा प्रोसेस पढ़ाया है, अगर आप जाके उसे देखोगे तो भी चलेगा।
पर यहाँ पे मैं इन शॉर्ट में बता दे रहा हूँ कि अगर जो एग है वो फर्टिलाइज नहीं हुआ 24 आवर्स के अंदर तो क्या होगा, जो हमारा कॉर्पस लूटियम है वो कन्वर्ट हो जाएगा किसके अंदर, कॉर्पस एल्बिकेंस में। तो यहाँ पे देखो दिख रहा है corpus luteum get converted into corpus albicans. ये जो वर्ड्स है इसको दो तीन बार आपको लिखना होगा, पूरा का पूरा आंसर याद हो जाएगा। और इसकी वजह से ये दोनों जो हमारे हार्मोन्स है इसका प्रोडक्शन क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। और इतना अगर आपने आंसर्स लिख दिया तो भी आपको पूरे मार्क्स आएंगे। देखो सबसे पहला डिफाइन, दूसरा पॉइंट फेजेस, तीसरा पॉइंट हार्मोन, चौथा पॉइंट ओवुलेशन, पांचवा पॉइंट कॉर्पस ल्यूटियम से रिलेटेड है, मतलब सी से रिलेटेड है, एंड छठवां जो लास्ट वाला पॉइंट है वो फिर से क्या है, oocyte है। अगर oocyte क्या है, फर्टिलाइज नहीं हुआ तो। अब इसे हम कैसे याद रखेंगे, तो हमने इजी ट्रिक बनाया है, डर प्यार होगा, ओ my God कैसे, ओ my God कैसे। देखो डर प्यार होगा, ओ my God कैसे, ओ my God, ये बस याद रखो, पूरा आंसर याद हो जाएगा। अब देखो जैसे मैंने बोला था फीफा वर्ल्ड कप मुझे मिला, याद हो गया सेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्लांट। बाद में मैंने कुछ नेमिंग दिए थे डबल फर्टिलाइजेशन के लिए, याद होगा आपने पारस दिया था, मैंने सना दिया था, गौरी दिया था, जेब्रा एलिफेंट देखने गए, पूरा आंसर याद हो गया। अब देखो मेरे को ट्रिक भी याद है। Then यहाँ पे तीसरा ट्रिक अपना क्या है, डर प्यार होगा, ओ my God कैसे, ओ my God. अब डर मतलब डिफाइन, डर मतलब डिफाइन, प्यार मतलब फेजेस हो गया, फोर फेजेस है, होगा मतलब एच, एच मतलब hormones, and oh my god, oh my god मतलब ओवुलेशन कौन से दिन हो रहा है वो बता दो। कैसे, यहाँ पे कैसे का स्पेलिंग सी से समझ के चलो, कैसे का स्पेलिंग के से मत समझना, सी मतलब यहाँ पे कॉर्पस ल्यूटियम के बारे में लिख दो, and then oh my god मतलब फिर से oocyte अगर फर्टिलाइज नहीं हुआ, if oocyte is not fertilize then corpus luteum get converted to corpus albicans. पूरा का पूरा आपका आंसर बन गया। कैसा लग रहा है बताओ, इतने डिफिकल्ट डिफिकल्ट आंसर्स को मैंने कवर कर दिया। देखो ये आईवीएफ टेक्निक है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है, फिर से आने के चांसेस है। फोर पॉइंट्स आपको बस पता होना चाहिए, फोर पॉइंट्स पता होंगे तो आपको पूरे के पूरे मिलेंगे टू मार्क्स। बस आपको आएगा कि write short note on IVF technique. तो सबसे पहला लिख दिया कि IVF stand for in vitro fertilization, IVF means in vitro fertilization. ऐसा एक लाइन, पहला लाइन तो हो गया, उसका मीनिंग लिख दो, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन पहला हो गया। Then जो आईवीएफ टेक्निक है, in this technique fertilization take place in test tube, दूसरा पॉइंट हो गया। देखो इसी से लिख दो कि फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है, fertilization take, take place in test tube. तीसरा, ये टेक्निक का यूज कौन करता है, this technique is use by childless couple, मतलब ऐसे लोग इस टेक्निक को यूज करेंगे जिनके पास चाइल्ड नहीं होता। तो this technique, देखो यहाँ पे वो लाइन भी लिखा है कि IVF technique is use for having child in case of those childless couple who have facing the problems of. तो childless couple use this technique, जिनके पास, जिनके बच्चे नहीं होते वो इस टेक्निक का यूज कर सकते हैं। लास्ट वन कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स की वजह से ये टेक्निक का यूज किया जाता है, तो problem like less sperm count and obstacle in oviduct, ये दो प्रॉब्लम्स आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आईवीएफ वाला आंसर आपका याद हो गया। आईवीएफ का मीनिंग लिखो, दूसरा टेस्ट ट्यूब से रिलेटेड पॉइंट लिखो, तीसरा जो पॉइंट है चाइल्डलेस कपल से रिलेटेड लिखो, and fourth point प्रॉब्लम से रिलेटेड। देखो जहां जहां पे ट्रिक की जरूरत है वहां पे मैं दे रहा हूं, जहां पे जरूरत नहीं वहां पे नहीं दे रहा हूं। देखो अब नेक्स्ट है सर्वोगेसी। सर्वोगेसी भी बहुत ईजी है। इसमें क्या होगा कि अगर समझो जो एम्ब्रियो है उसके इम्प्लांटेशन में अगर कुछ प्रॉब्लम आ रहा है यूटेरस में, तो, तो क्या होगा कि यहाँ पे हम सर्वोगेट मदर के हेल्प से क्या करते हैं, हम बेबी का डेवलपमेंट करते हैं। तो यहाँ पे पूरा का पूरा वही प्रोसेस है। अब देखो यहाँ पे पहला दिस प्रोसेस, ये जो प्रोसेस है वो किससे रिलेट कर रहा है, ये जो प्रोसेस है ये उम, ये जो प्रोसेस है पूरा का पूरा वो वीमेन से रिलेटेड कर रहा है, मतलब महिलाओं से रिलेटेड कर रहा है। तो पहला पॉइंट हम लिख देंगे this process related to women. Then second point हम क्या लिखेंगे, वीमेन हैविंग प्रॉब्लम। प्रॉब्लम्स क्या है, तो प्रॉब्लम्स में ये लिख सकते हो problems in implantation of embryo in uterus. Embryo का इम्प्लांटेशन में क्या आ रहा है, प्रॉब्लम आ रहा है, तो सेकंड, सेकंड पॉइंट वो लिख दो। Third point in this process जो होगा, यहाँ पे इस प्रोसेस में भी क्या होगा, फर्टिलाइजेशन परफॉर्म किया जाएगा। कहाँ पे परफॉर्म किया जाएगा, टेस्ट ट्यूब से, टेस्ट ट्यूब में परफॉर्म किया जाएगा। बट ये याद रखना कि जो फर्टिलाइजेशन में जो हम एग लेंगे और हम स्पर्म क्या लेंगे, उसी वीमेन के हस्बैंड का लेंगे। यहाँ पे इसलिए मैंने ये हंसी मजाक में ऐसा वर्ड लिखा है, पर ऐसा आप मत लिखना, यहाँ हस्बैंड लिखना। देन इसके बाद embryo form implanted uterus of some other women. जो एम्ब्रियो फॉर्म हुआ है उसे हम क्या करेंगे, इम्प्लांट करेंगे दूसरे वीमेन के इसे, और जिस वुमेन में हम उसे इम्प्लांट करेंगे उसे हम क्या बोलेंगे, सर्वोगेट मदर। तो यहाँ पे देखो एक पॉइंट लिखा है सर्वोगेट मदर से रिलेटेड। तो ऐसे पूरे के पूरे पॉइंट्स आप अपने दिमाग में बिठा सकते हो, जिससे आप अपने आंसर्स को जल्दी जल्दी कवर कर सकते हो। यहाँ पे मैंने कुछ ट्रिक लिखा है वीमेन, यहाँ पे मैंने लिखा है प्रो फिट इन सूरत। हाँ, प्रो फिटनेस इन सूरत उसका मतलब है। प्रो से रिलेटेड एक पॉइंट है प्रॉब्लम्स, ये देखो प्रॉब्लम्स। फिटनेस से रिलेटेड मतलब फर्टिलाइजेशन, इन मतलब रिलेटेड यहाँ पे इम्प्लांट, और सूरत मतलब यहाँ पे सर्वोगेट मदर। तो ऐसे अगर आप ट्रिक याद रखते हो तो आप आंसर्स कभी नहीं भूलोगे। बस आप चार पांच ट्रिक याद कर लो, पूरे आंसर्स आपको पूरा का पूरा याद होगा। देखो मैं याद कर लूंगा प्रो फिटनेस इन सूरत, तो पहला प्रो से रिलेटेड प्रॉब्लम्स, कौन से प्रॉब्लम्स में अपन ये टेक्निक यूज करते हैं मुझे तुरंत याद आ जाएगा। दूसरा फिटनेस से रिलेटेड मतलब फर्टिलाइजेशन कहाँ पे मैं करता हूँ, देन इन से रिलेटेड इम्प्लांट में सम अदर वीमेन के, तो वो वाला पॉइंट लिखेंगे, एंड लास्ट वन क्या आएगा, सर्वोगेट मदर। देन इसके बाद स्पर्म बैंक, ये भी क्वेश्चन बहुत बार आ गया, तो ये जो है वो किससे रिलेटेड है, मेल से मैन से रिलेटेड है। देन इसके बाद सेकेंड है कि this concept is related to just similar to blood bank. ये जो है पूरा का पूरा सिमिलर है, जैसा ब्लड बैंक का कॉन्सेप्ट है वैसा ये यहाँ पे स्पर्म बैंक का कॉन्सेप्ट है। Then semen ejaculate by desire man, दूसरे मैन से जो है वो सीमेन को लिया जाता है और उसे क्या किया जाता है, फिजिकल एंड मेडिकल चेकअप के बाद उसको क्या किया जाए, स्टोर किया जाता है। कहाँ पे स्टोर किया जाता है, स्पर्म बैंक में, और जो नीडी पर्सन है उसको उसके अकॉर्डिंग दिया जाता है। तो ऐसे चार पॉइंट्स अगर आप अपने दिमाग में बिठा लोगे, दिस प्रॉब्लम इज रिलेटेड, मतलब ये जो प्रोसेस है वो किससे रिलेटेड है, मेल, मेन से। देन इसके बाद सेकंड पॉइंट आप ब्लड बैंक से लिखोगे, यहाँ पे लिखा हुआ है देखो second point, this concept is similar to blood bank. Then third point and fourth point.
देन इसके बाद टाइप्स ऑफ ट्विंस, देखो यहाँ पे मैं वन वन जो सेंटेंस के जो क्वेश्चन है उसको भी मैं कवर करते जा रहा हूँ, एक भी पार्ट में ऐसा नहीं स्किप कर रहा हूँ कि जो चीजें आपको ना समझ में आए। मैं पूरा का पूरा ए टू जेड पार्ट क्या कर रहा हूँ, कवर करते जा रहा हूँ कि जो चीजें आपको पूरा का पूरा सिस्टमेटिक समझ में आ जाए। तो प्लीज यहाँ पे अच्छे से चीजों को समझने की कोशिश करो, अच्छे से ध्यान दो, सब चीजें समझ में आएगी दोस्तों। अब देखो यहाँ पे ट्विंस है, टाइप्स ऑफ ट्विंस सबसे पहले याद कर लो, मोनो, इसलिए मैंने नीचे जाइगोटिक नीचे लिखा है और डाई जाइगोटिक, साइमिस करके भी एक है। अब देखो ये दोनों में डिस्टिंग्विश कभी आया तो भी आप लिख सकते हो। यहाँ पे मैं पहला पॉइंट लिखा हूँ, यहाँ पे दूसरा पॉइंट लिखा हूँ। यहाँ पे आप लिखोगे जेनेटिकली सिमिलर, यहाँ पे जेनेटिकली डिफरेंट। ये जो रहेंगे वो जेनेटिकली सिमिलर होंगे, ये जेनेटिकली डिफरेंट होंगे। ये वाले में आप लिख सकते हो कि जेंडर जो है वो सेम आता है, यहाँ पे जो जेंडर है वो डिफरेंट आएगा और सेम भी हो सकता है, कभी-कभी सेम भी हो सकता है पर डिफरेंट भी आएगा, पर यहाँ पे जेंडर मोस्टली क्या आएगा, सेम आएगा। ऐसे दो पॉइंट्स हो गए। और चाहोगे तो इसमें आप प्रोसेस, अगर आप मेरा वो वीडियो देखोगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे इस, अगर आपको ब्रीफ में पूरा का पूरा चाहिए तो आप प्लीज़ उस वीडियो को देख लो कि जो फर्टिलाइजेशन है, अगर जो, जो जाइगोट का अगर फॉर्मेशन है विद इन एट डेज हुआ, अगर एट डे के बाद हुआ तो यहाँ पे एक और नया कॉन्सेप्ट आ जाता है। हाँ, तो देखना होगा तो देख लेना, पर आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है, टाइप्स ऑफ ट्विंस मैंने यहाँ पे लिख दिया, उसके पॉइंट्स भी मैंने लिख दिए, इतना इनफ है आपके बोर्ड के लिए। देन इसके बाद देखो यहाँ पे precaution will you follow the follow to maintain the reproductive health. क्या क्या अपने को प्रिकॉशन मेंटेन रखना चाहिए, ये क्वेश्चन बहुत बार बोर्ड एग्जाम्स में आया है, इसके भी आंसर्स मैं दे दे रहा हूँ। यहाँ पे एक वर्ड लिखना, कीप प्राइवेट पार्ट्स क्लीन। पहला तो याद हो गया, क्लीन से रिलेटेड है प्राइवेट पार्ट्स। दूसरा ड्यूरिंग मेंस्ट्रुअल साइकिल, ये दूसरा वाला पॉइंट फीमेल से रिलेटेड है, मेंटेन जेनाइटल हाइजीन। देन इसके बाद क्या आएगा, तीसरा जो है, तीसरा जो है एसटीडी से रिलेटेड है, avoid situation risk being risk of during sexually transmitted disease. ये जो है एसटीडी मतलब है कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज की वजह से जो प्रॉब्लम होता है उस रिस्क से ऐसे सिचुएशन को अपने को क्या करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए। एंड जो चौथा है कि हमें हमेशा क्या करना चाहिए, टाइम टू टाइम हमें क्या करना चाहिए, रिप्रोडक्टिव हेल्थ केयर जो है उसका हमें हमेशा क्या करना चाहिए, सपोर्ट लेना चाहिए। तो आप अपने मन से भी एक आध पॉइंट्स लिख सकते हो, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, आप अपने मन से भी कुछ पॉइंट्स को मेंशन करना है तो कर दो। देन यहाँ पे कुछ यहाँ पे डिसीज है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा है। यहाँ पे पहला डिसीज है, ये दूसरा डिसीज है, इसके कुछ फंग, यहाँ पे कुछ मैंने इसके सिम्टम्स लिखे हैं। फीवर एक आपको याद हो गया होगा, इन्फ्लेमेशन ऑफ जॉइंट्स ये भी याद हो गया होगा, एंड यहाँ पे इन्फ्लेमेशन ऑफ यूरिनरी ट्रैक्ट ये याद हो गया होगा, and painful during urination, burning भी यहाँ पे आप लिख सकते हो। तो ऐसे चार पॉइंट्स आपके दिमाग में आपको क्या करना है, बस बिठा लेना है। देखो फीवर आई थिंक याद हो गया, यहाँ पे इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेशन ऑफ जॉइंट याद हो गया होगा, inflammation of urinary tract. Then इसके बाद ये भी एक मैंने बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए डिस्टिंग्विश लाया है। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, यहाँ पे क्या है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। यहाँ पे ए एस आर मतलब असेक्सुअल रिप्रोडक्शन और यहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। Asexual reproduction in this process mitosis occur only mitosis. यहाँ पे बस क्या होता है? माइटोसिस होता है। और यहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में mitosis as well as meiosis दोनों परफॉर्म होता है। ये क्या होता है? इट इज यूनिपेरेंटल और ये क्या होगा आप खुद मुझे बताओ, बायपेरेंटल होगा, याद हो गया। बाद में यहाँ पे जो इंडिविजुअल होगा या जो ऑफस्प्रिंग होगा वो जेनेटिकली आइडेंटिकल होगा, यहाँ पे कैसा होगा? जेनेटिकली डिफरेंट होगा थोड़ा। तो यहाँ पे आप इतने पॉइंट्स लिख सकते हो, एक, एक पॉइंट ऑफ वेरिएशन से रिलेटेड लिख सकते हो, पर मेरे हिसाब से बोर्ड एग्जाम्स डिस्टिंग्विश बिटवीन में दो ही पॉइंट माँगता है, तो दो पॉइंट आई थिंक मैंने आपको याद करा दिया है। तो यहाँ तक का पार्ट पूरा का पूरा मैंने आपका कवर कर दिया। अब चलते हैं आगे के पार्ट, जो पार्ट थोड़ा सा आगे का पार्ट बाकी है। हाँ, अब देखो ये बस अभी आपको एक टेबल याद रखना है, आपका काम पूरा हो जाएगा। देखो ये टेबल अगर आपने याद किया तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको हो सकता है ट्रू फॉल्स में मिले, मैच द कॉलम में मिले, कोरिलेशन में मिले। देखो sexual asexual reproduction which can be divided on the basis of unicellular and multicellular. Unicellular having a three types, यहाँ पे थ्री टाइप्स है। बीएफ मतलब यहाँ पे बाइनरी फिजन है, एमएफ मतलब यहाँ पे मल्टीपल फिजन है और बडिंग है यहाँ पे। तो आई थिंक आपको याद रखना है, बीएम भी याद रखना। तो बस आपको ये टाइप्स याद रखने कि यूनिसेलुलर में कौन से टाइप्स हैं। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन यूनिसेलुलर में तीन टाइप्स हैं। पहला कौन सा है? बाइनरी फिजन, दूसरा है मल्टीपल फिजन, तीसरा क्या है? बडिंग। बाइनरी फिजन के अंदर फिर से तीन टाइप्स हैं, यहाँ पे मैंने लिखा है, देखो यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा एस एफ, टीबीएफ और यहाँ पे एलबीएफ। प्लीज याद कर लेना क्योंकि ये match the column true false कहीं ना कहीं फंसोगे ही। तो यहाँ पे एस एफ मतलब क्या होता है? सिंपल बाइनरी फिजन। यहाँ पे टीबीएफ मतलब क्या है? ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन, और एल मतलब लॉन्जिट्यूडनल बाइनरी फिजन। आगे मैं इसके डायग्राम्स दिखाऊँगा, स्पेलिंग देख लेना। यहाँ पे जो एग्जांपल आएगा अमीबा का, ट्रांसवर्स में एग्जांपल याद रखना पैरामेशियम का, और लॉन्जिट्यूडनल में एग्जांपल याद रखना यूग्लिना का। ये तीन एग्जांपल्स याद रखना। एंड बडिंग में देखो मल्टीपल फिजन में अमीबा का ही एग्जांपल आता है, बडिंग में ईस्ट का एग्जांपल आता है। ये एग्जांपल्स बस याद रखो क्योंकि मैच द कॉलम में आ सकता है भाई। देन इसके बाद अब मल्टीपल मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में टोटल फाइव टाइप्स हैं। अब ये टाइप्स याद रखना बहुत डेंजर था, इसलिए मैंने एक ट्रिक बना दिया। फिर रोएगा बाबूराव वामन सेठ, याद हो गया होगा। फिर मतलब एफ, एफ मतलब फ्रेगमेंटेशन, मैं आगे दिखाऊँगा। आर मतलब रीजनरेशन, बी मतलब बडिंग, जो यहाँ पे भी बडिंग है, यहाँ पे भी बडिंग है, ये याद रखना। इसमें ईस्ट का एग्जाम्पल है, यहाँ पे हाइड्रा का एग्जाम्पल है। वेजिटेटिव प्रोपोगेशन एंड देन इसके बाद लास्ट वन है स्पोर फॉर्मेशन। अब देखो यहाँ पे जो ट्रिक है, यहाँ पे जो एग्जाम्पल्स है लिख लो। एग्जाम्पल्स यहाँ पे स्पाइरोगायरा है, वैसे मैं आगे दिखाऊँगा। यहाँ पे जो एग्जाम्पल्स है प्लेनेरिया है, देन यहाँ पे एग्जांपल्स, अगर यहाँ पे एक और एग्जांपल है, साइकन का एग्जांपल है, यहाँ पे हाइड्रा का एग्जांपल है। यहाँ पे तो बहुत सारे एग्जांपल्स आपको मिलेंगे, जैसे ब्रायोफाइलम है, स्वीट पोटैटो है, ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स। एंड यहाँ पे म्यूकर का एग्जांपल मिलेगा। तो प्लीज यार इस टेबल को याद कर लेना, नहीं तो आप जब भी 2023, 24, 25 जब भी बोर्ड एग्जाम्स दोगे तो बहुत फंसने वाले हो। अराउंड 37 मिनट्स हो गए, थोड़ा सा बड़ा लेसन है इसलिए लंबा टाइम लग रहा है, प्लीज सपोर्ट करते रहना मुझे। और अभी देखो ये जो है बाइनरी फिजन है, इसके आंसर्स को कैसे लिखूं मैं? तो देखो सबसे पहले ये वाला पॉइंट है, इस टाइप के हर एक आंसर के लिए कॉमन है। Binary fission is an asexual reproduction in unicellular organism. ये जो बाइनरी फिजन है एक असेक्सुअल रिप्रोडक्शन है और किसके अंदर आता है? जनरली यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है। तो पहला पॉइंट तो हमेशा हर एक के लिए सेम है, एक पॉइंट तुम्हारे लिए दे दिया, तुम्हें चार ही पॉइंट तो लिखना है। दूसरा आप टाइप्स लिख दो, इट कंसिस्ट थ्री टाइप्स। पहला कौन सा है आपको पता है, सिंपल बाइनरी फिजन, दूसरा क्या है ट्रांसवर्स, और तीसरा क्या है लॉन्जिट्यूडनल। अब देखो सिंपल बाइनरी फिजन कौन परफॉर्म कर रहा है, अमीबा यहाँ पे दिख रहा है। बाद में आपको यहाँ पे ट्रांसवर्स वाला कौन दिख रहा है, ट्रांसवर्स वाला दिखाई दे रहा होगा पैरामेशियम। एंड इसके बाद लॉन्जिट्यूडनल आपको दिख रहा होगा ऐसे कट हो रहा है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, यहाँ पे हम क्या बोलेंगे इसे longitudinal binary fission perform by Euglena. तो यहाँ पे बस आपको एक तीन पॉइंट यहाँ पे भी आप लिख सकते हो, simple binary fission perform by amoeba, transverse binary fission perform by paramecium, longitudinal binary fission perform by Euglena. अब बताओ इससे ज्यादा सिंपल आपको कौन क्या करके दे सकता है। एक मिनट में आपके आंसर्स, एक मिनट भी नहीं, टेन सेकेंड में आंसर्स याद हो गए। पहला पॉइंट तो इजी है, बाइनरी फिजन, ये asexual reproduction is an asexual reproduction कहां पे, इन यूनिसेलुलर। सेम देखो इसका भी मल्टीपल फिजन आया तो पहला लाइन तो सेम आएगा सबके लिए। ये तरीका होता है पढ़ने का कि कम टाइम में हम कैसे फटाफट चीजों को पढ़े। Multiple fission is an asexual reproduction in unicellular organism. बाद में फिर इसके बाद इसके अंदर रिपीटेड न्यूक्लियर डिवीजन होता है। In this process repeated nuclear division कहाँ पे होता है, ईस्ट के अंदर। यहाँ पे ये देखो ईस्ट दिखाई दे रहा है, ये सब तो, ईस्ट बोल रहा हूँ सॉरी, सिस्ट, सिस्ट, ये सब थोड़ा बहुत चीजें आपको पता होनी चाहिए अगर आप लास्ट टाइम पे पढ़ रहे हो कि नहीं तो हो सकता है कि आपको आ सकता है कुछ डायग्राम में कहीं पे आपको नेमिंग लिखने के लिए आ जाए, तो इसका डायग्राम आप सिस्टमेटिक देखो, यहाँ पे एक लेयर तैयार हो जाता है सिस्ट का, और बाद में एक फेवरेबल कंडीशन में क्या होता है, ब्रेकडाउन हो जाता है। तो वही देखो मैंने यहाँ पे सिस्ट से रिलेटेड लिखा है, हार्ड कवरिंग फॉर्म होता है, एंड सिस्ट क्या होता है, ब्रेकडाउन होगा एट फेवरेबल कंडीशन। और यहाँ पे एग्जाम्पल से रिलेटेड एक पॉइंट लिख सकते हो, amoeba is the example of multiple fission. दो पॉइंट तो आपका सीधा सीधा मैंने इजी दे दिया है, और बीच में एक एक पॉइंट आप अपने से बना लो। देन इसके बाद यहाँ पे अगर मैं एग्जाम्पल लूँ बडिंग में, तो आपको मैंने एग्जाम्पल में पहला पॉइंट तो बना दिया, लास्ट पॉइंट हो गया, दो पॉइंट आपका इजी है, वही लिखो कि budding is is an asexual reproduction in unicellular organism, और यहाँ पे example yeast is the example of budding. यहाँ पे दो चीजें हो गई, और यहाँ पे एक दो पॉइंट ऐसे लिखना कि स्मॉल बल्ज, Appear, small bulge appear on the surface of parent cell, parent cell and this is called bud. And उसके बाद क्या होगा, after a growth bud live independently as a daughter. बाद में क्या होगा, after growth bud separate and live, मतलब जो बर्ड है वो सेपरेट हो जाएगा और लिव इंडिपेंडेंटली मतलब अपना अलग लाइफ क्या करेगा, जीना स्टार्ट करेगा, और उसे हम क्या करेंगे, डॉटर ईस्ट सेल। तो आप इससे रिलेटेड फोर पॉइंट लिख सकते हो। वैसे मोस्टली एग्जाम्पल वाला चार्ट याद रखना, ज्यादातर एग्जाम्पल ही आता है, बट अगर कुछ पॉइंट्स आया तो भी लिख सकते हो। पहला पॉइंट सेम है, क्या लिखोगे बोलो, यहाँ पे fragmentation is an asexual reproduction in multicellular organism, यहाँ पे ये लाइन लिखना, एग्जाम्पल वाला लाइन दे दो, spirogyra and sycon is the example of, spirogyra एक ही एग्जाम्पल दे रहे हो, अगर दोनों दे रहे हो तो spirogyra and sycon are the example of, किसका एग्जाम्पल है, फ्रेगमेंटेशन। इसमें क्या होगा, फिलामेंट्स क्या होगा, ये जो फिलामेंट्स है क्या होगा, ब्रेक होगा और स्मॉल फ्रेगमेंट में, और स्मॉल फ्रेगमेंट फिर क्या होगा, लिव इंडिपेंडेंटली, मतलब अपनी लाइफ अलग से एक स्पायरोगायरा की तरह परफॉर्म करेगा। देन प्लेनेरिया में एक एग्जाम्पल लिख देना, लिमिटेड रीजनरेशन किसके अंदर पाया जाता है, लिजर्ड्स में। और तो इसमें लिमिटेड मतलब कैसे कि अगर समझो जो लिजर्ड्स है उसका जो अगर ऑर्गन ब्रेक हुआ, तो अगर समझो उसका टेल यहाँ से ब्रेक हुआ तो उस टेल से फिर से एक लिजर्ड नहीं बनेगी, पर प्लेनेरिया का जो बॉडी है अगर वो ब्रेक हुआ तो उसके हर एक पार्ट से पूरा का पूरा प्लेनेरिया आता है, तो इसलिए वहाँ से वहाँ ऐसी चीजें नहीं होती, इसलिए लिजर्ड को हम लिमिटेड रीजनरेशन के अंदर रखते हैं। और प्लेनेरिया का हम देखेंगे वो अपने बॉडी को क्या करता है, ब्रेक करता है, और उसका एक उसका हर एक पार्ट क्या करेगा, रीजनरेट करेगा रिमेनिंग पार्ट्स को। तो इससे रिलेटेड आप एक पॉइंट लिख सकते हो, स्टार्टिंग का एक पॉइंट, लास्ट का एक, एक एग्जाम्पल वाला पॉइंट तो आपका सिमिलर है। थोड़ा सा मैं चीजें बताते जा रहा हूँ कि आपको आंसर कैसे लिखना है। पहला और लास्ट वाला पॉइंट तो ईजी है। पहला पॉइंट क्या लिखोगे पता, budding is a asexual reproduction in multicellular organism. The example of budding in multicellular organism का एग्जाम्पल क्या आएगा, hydra. Bud appear on the surface of parent hydra, और बाद में वो जो बर्ड होगा आफ्टर अ ग्रोथ, बर्ड क्या होगा, सेपरेट होगा एंड लिव इंडिपेंडेंटली। हो गया एक पॉइंट। इतना फास्ट कभी आपने नहीं चीजों को पढ़ा होगा, आप एक एक चीजों को पढ़ने में बहुत टाइम लगाते हो। अब यहाँ पे जो मैं सच में आपको जो ट्रिक बता रहा हूँ आपको बहुत मजा आ रहा होगा। देन वेजिटेटिव प्रोपोगेशन का बहुत इजी डेफिनेशन है, reproduction occur with the help of vegetative parts. जो प्लांट के वेजिटेटिव पार्ट्स है जैसे रूट है, स्टेम है, बाद में बर्ड है, उसे हम क्या लेंगे। तो बहुत सिंपल सा डेफिनेशन है, the reproduction done with the help of vegetative parts like root, bud, stem is called vegetative propagation. बस यहाँ पे आप याद रखना कि जो लीफ से वेजिटेटिव प्रोपोगेशन होता है उसका एग्जांपल क्या है, ब्रायोफाइलम। बाद में यहाँ पे नोट से रिलेटेड एक एग्जांपल दिया है जैसे ग्रासेस एंड शुगर केन का, थोड़ा सा इसको पढ़ के रखना बस। देन इसके बाद स्पोर फॉर्मेशन में आप म्यूकर का एग्जाम्पल याद रखना, और यहाँ पे अपना पूरा का पूरा पार्ट कवर हो गया। अब जाके अपना बुक चेक करो, अराउंड कितने मिनट का वीडियो होगा, 42 मिनट्स का।
थोड़ा सा लेसन बहुत लेंथी है, पर मैंने इसमें एक भी पार्ट स्किप नहीं किया है। आप जाके अपना बुक ओपन करो और देखो, आपको खुद समझ में आएगा, आप खुद सैल्यूट दोगे कि सर आपने तो पूरा का पूरा लेसन लर्न करा दिया। यहाँ पे मैंने बहुत तरीके बताए कि कैसे। अब देखो इसके पहले इतने बड़े बड़े आप आंसर्स लर्न कर रहे थे, सबके लिए मैंने दो पॉइंट तो आपको कॉमन दे दिया, बस एक एक पॉइंट आपको याद रखना है। देन आगे तो मैंने पूरा ट्रिक वीडियो बनाया, और जरूर अगर आपको अच्छा लगता होगा आज ही इस लेसन का लर्निंग कवर कर लो, पर नीचे प्लीज जल्दी जल्दी अपने दोस्तों को वीडियोस भेजो भेजो जिससे हम हमें ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो पे एक अच्छा रिस्पॉन्स आए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचना चाहिए। अभी अब तो अपना चैनल यार बहुत छोटा है, नहीं तो ये वीडियो लाखों में इसका व्यू जाता, क्योंकि इस इस मेहनत से बना है। कम से कम मैंने इसको तीन चार बार पूरा का पूरा कंटेंट लिखा, तीन चार बार लाइट चले जाता था, फिर से मुझे लिखना पड़ता था। आज फाइनली पूरा का पूरा वीडियो रिकॉर्ड हुआ। और बस आप अपना प्यार और सपोर्ट दिखाते रहो ज़रूर। जल्दी ही मैं ऐसे बहुत सारे वीडियोस लेकर आऊँगा जो आपके डिफिकल्ट लेसन है, जल्दी जल्दी कवर कर देंगे। और प्लेलिस्ट में जाके फर्स्ट एंड सेकेंड देख लेना, और जल्दी आपको कौन से लेसन का चाहिए वो भी बता दो। तो वीडियो को देखने के लिए दिल से थैंक्स, और याद रखना ये वीडियो देख के जाओ, फिर बोर्ड एग्जाम्स में देखो इस लेसन के सब क्वेश्चंस आपको कवर करने आएंगे। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।